हेई हलो फ्रेंड्स वेलकम तू मियूल साज फोटोशॉप हिंदी वीडियो टुटोडल और आज मैं आपको फोटोशॉप में सिखाऊंगा कंटेंट अवेर टूल के बारे में तो दोस्तो बेजिकली ये टूल करता क्या है कि आपको किसी भी बैग्राउंड में अन्वांटेड अबजेक्ट है उसको रिमू करना है तो आप बड़ी आसानी से उस टूल की मदद से कर सकते हैं जैसे कि कोई बैग्राउंड आपको चाहिए और कुछ अबजेक्ट है जिसको आप महां से रिमू करना है तो आप उस टूल की मदद से कर सकते हैं तो देखें दोस्तो चलिए कैसे करते हैं देखते हैं सबसे पहले आप फाइल में जाएए अपनी इमेज ओपन कर लिजे जैसे कि मेरे पास यहां पर एक इमेज है ये तो मेरे पास ये इमेज है तो मुझे इसमें इस डॉग को यहां से रिमू करना है और उसके लिए तो आप सबसे पहले एक कंटेंट अवेर टूल को यूज़ करने से पहले एक चीज़ का धियान रखिए कि इसकी मल्टिबल कॉपी सोना बहुत ज़रूरी है तो सबसे पहले आप इसकी कॉपी कर लेजिए और उसका शॉटकट है कंट्रोल जे और उसके बाद आप यहां पर जाएए यह स्पॉर्ट इलिंग ब्रस टूल के जस्ट नीचे फोर्ट वाला आप्सन है कंटेंट अवेर टूल उससे चुनिया और यहां से सेलेक्शन स्टार्ट कीज़ आपको बस आउटलाइन ड्रॉ करने ऐसे फ्री हैंड आपको बस ड्रॉ करना ऐसे परफेक्ट आये अतना कुछ ज़रूरी नहीं है इसमें जस्ट यहां से ऐसे आपकी सेलेक्शन हो चुकी है तो जस्ट इसे क्लिक करके ड्राइक करके नीचे लियाए यहां पर जो एरिया आपको यहां पर और जस्ट क्लिक छोड़ दिये देखिए आपका object वहां से remove हो चुका है तो अब इसकी हमें कोई जरूरत नहीं तो इसे कर देंगे delete और इसको deselect करने के लिए ctrl d तो देखिए दोस्तों यहां से हमारा object बिल्कुल remove हो चुका है और आपका background ऐसा है कि जैसे यहां पर वह dog था ही नहीं तो दोस्तों चलिए देखते हैं दूसरी image में कैसे करते हैं तो इसे मैं close कर देता हूँ दूसरी image open करते हैं जैसे कि मेरे पास एक यह image है तो इस image में मुझे यह इंसान और यह ball को यहां से remove करना है और मुझे इस background को कहीं भी use करना है तो same process हो ही सबसे पहले यह इसकी copy कर लिजिए control जिए उसके बाद यहां से content aware tool और यहां से selection start कीजिए आप approximately आप कर सकते हैं उसमें कुछ perfect आना जरूरी तो है नहीं तो just randomly आप claw कर लिजिए ऐसे और यह आपके selection हो गई तो इसके बाद आप इसको click करके just यहां पर drag कर दीजिए जो object का location है उसके stick पीछे यहां पर और click छोड़ दीजिए देखिए आपका object बिलकुल वहां से remove हो चुका है अब इसकी जरूर रखनी है तो इसको delete और Ctrl D तो देखिए बिलकुल object आपके remove हो चुका है और अब ऐसे बाल को भी यहां से remove कर लेंगे तो यहां से select किजिए और उसको ऐसे नीचे ले आईए और click छोड़ दीजिए देखिए यह भी यहां से निकल चुका है तो अब इसे कर देंगे delete और इसे Ctrl D तो देखिए दोस्तों यहां पर बिलकुल आपका unwanted object remove हो चुका है तो इस तरीके से आप अपने background में से unwanted object को remove कर सकते हैं और इस background वो कहीं भे भी use कर सकते हैं thank you for watching, take care, bye bye, मिलते अगले tutorial में झाल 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 झाल